आज मैं आपकी दूस नायर आपको बताऊंगी कि क्यों है भैस का दूदपी ना हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा फायदिमन अक्सर कहा जाता है कि अपनी हट्टियों और दातों को मजबूत रखने के लिए हमें दूद का सिवन करना चाहिए क्या आप जानते हैं कि भैस का दूद बहुत ही ज्यादा गुणकारी होता है हमारी हट्टियों और दातों को मजबूत बनाने के लिए तो आईए डालते हैं आज नजर कुछ ऐसी ही बातों पर जो हमारी सेहत को और भी अच्छा बनाती है भैस के दूद का सेवन करने से टिप नमबर बन प्रोटीन से भरा होता है भैस का दूद जी हाँ भैस के दूद के अंदर प्रोटीन की मात्रा काफी होती है साथ ही साथ इसके अंदर आट तरीके के अमलिये पर दार्ट भी पाय जाते हैं जिसका सेवन करने से हमारे शरी को काफी ताकत मिलती है कहा जाता है कि बुजुर्गों को रोज़ानाध दोकब भैस के दूत का सेवन जरूर कराना चाहिए क्योंकि ऐसा कड़ने से उनकी मासपेशों को टाकत मिलती है टिंप नमबर तू कई मात्रा में मिलर्ल सपाई जाते हैं भैस के दूत के अंदर भैस के दूद के अंदर कई ऐसे मिनरल्स होते हैं जो हमारी दातों और हड्डियों को मस्बूत बनाने में बहुत ही ज्यादा अच्छे माने जाते हैं इसलिए आपको भैस के दूद का सेवन नियमित रूप से जरूर करना चाहिए फैस के दूद के अंदर आपको विटिमिन B12 मिलेगा जिसका सेवन करने से हाट अटैक का как लाफी बहुत ही कम हो जाता है साथ ही साथ अगर आप नियमित रूप से भैस की दूद का सेवन करते हैं तो आपका शेरीर अच्छे तरीके से काम करेगा और हार्ट ब्लॉकेच होने का खत्रा कभी नहीं बनेगा कहा जाता है कि भैस की दूद के अंदर गाएं के दूद के मुकाबले में काफी कम कॉलिस्ट्रॉल होता है इस दूद का सेवन मदुमे और हार्ट अटैक की रोग्यों के लिए काफी अच्छा मना जाता है मदुमे के रोगियों को रोजाना भैस का दूद का सेवन जरूर करना चाहिए ताकि उनका कॉलिस्ट्रोल लेवल मिंटेन रह सके और जिस वज़े से उनका शुगर लेवल भी मिंटेन रहेगा टिप नमबर 5 फैट से भरपूर होता है भैस का दूद जी हाँ अगर आपका वजन बहुत ज्यादा कम है और आपको अपना वजन बढ़ाना है तो आपको दिन में दो गलास भैस का दूद जरूर बीना चाहिए क्योंकि इसके अंदर गुट फैट होता है जो आपके शरीर के अंदर जाकर आपको वजन बढ़ाने में काफी मदद करेगा सो फ्रेंट्स ये थे कुछ टिप्स जिनका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर को और भी ज्यादा अच्छा बना सकते हैं भैस के दूद का सेवन करके इन्हें अजमाई और अपने व्यूज को हमाई साथ शेयर करेए मेरी ब्यूटी और हैप से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सबस्क्राइब कीजे तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे एजाज़त देती हूँ